दोस्तों, सन 2006 में Sanjay Dutt की कुल पांच फिल्में रिलीज हुई थी तो अजय देवगन की कुल दो फिल्में रिलीज हुई थी। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि सन 2006 में अजय देवगन की कौन-कौन सी फिल्में रिलीज हुई थी और Sanjay Dutt की कौन-कौन सी फिल्में रिलीज हुई थी, और साथ ही जानेंगे कि सन 2006 में किसने ज्यादा कमाई की थी और बाजी मारी थी। तो दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले जानते हैं Sanjay Dutt की फिल्मों के बारे में। नंबर एक, tathastu. इस फिल्म का बजट 11 करोड़ था। इस फिल्म ने इंडिया में एक करोड़ चौरानवे लाख का कलेक्शन किया था। अगर worldwide collection की बात करें तो इस फिल्म ने तीन करोड़ सत्ताईस लाख का worldwide collection किया था और फिल्म डिसास्टर साबित हुई थी। अगर बात करें इस फिल्म की imdb rating की तो इस फिल्म को 4.4 रेटिंग मिले और ये फिल्म सन 2006 की 50वीं हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म रही थी। नंबर दो, zinda. इस फिल्म का बजट 13 करोड़ था। इस फिल्म ने इंडिया में 10 करोड़ 17 लाख का कलेक्शन किया था। अगर worldwide collection की बात करें तो इस फिल्म ने 17 करोड़ अड़सठ लाख का worldwide collection किया था और फिल्म फ्लॉप साबित हुई थी। अगर बात करें इस फिल्म की imdb rating की तो इस फिल्म को 4.9 रेटिंग मिले और ये फिल्म सन 2006 की 26वीं हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म रही थी। नंबर तीन, एंथोनी कौन है। इस फिल्म का बजट 13 करोड़ था। इस फिल्म ने इंडिया में 6 करोड़ 17 लाख का कलेक्शन किया था। अगर worldwide collection की बात करें तो इस फिल्म ने 9 करोड़ 80 लाख का worldwide collection किया था और फिल्म डिसास्टर साबित हुई थी। अगर बात करें इस फिल्म के imdb rating की तो इस फिल्म को 5.2 रेटिंग मिले और ये फिल्म सन 2006 की 36वीं हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म रही थी। नंबर चार, lage raho munna bhai। इस फिल्म का बजट 19 करोड़ था। इस फिल्म ने इंडिया में 74 करोड़ 90 लाख का कलेक्शन किया था। अगर worldwide collection की बात करें तो इस फिल्म ने 127 करोड़ का worldwide collection किया था और फिल्म ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। अगर बात करें इस फिल्म की imdb rating की तो इस फिल्म को 8 रेटिंग मिले और ये फिल्म सन 2006 की दूसरी हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म रही थी। नंबर पांच, sarhad paar। इस फिल्म का बजट 13 करोड़ था। इस फिल्म ने इंडिया में 68 लाख का कलेक्शन किया था। अगर worldwide collection की बात करें तो इस फिल्म ने 96 लाख का worldwide collection किया था और फिल्म डिसास्टर साबित हुई थी। अगर बात करें इस फिल्म के imdb rating की तो इस फिल्म को 5.2 रेटिंग मिले। तो दोस्तों, इसी के साथ Sanjay Dutt की पांच मूवीज का टोटल इंडियन कलेक्शन तिरानवे करोड़ छियासी लाख होता है, तो टोटल worldwide collection एक सौ अंठावन करोड़ इकहत्तर लाख होता है। अगर Sanjay Dutt की पांच मूवीज का एवरेज इंडियन कलेक्शन देखा जाए तो 18 करोड़ 77 लाख होता है। अब जानते हैं अजय देवगन की फिल्मों के बारे में। नंबर एक, golmaal fun unlimited. इस फिल्म का बजट 15 करोड़ था। इस फिल्म ने इंडिया में 29 करोड़ 33 लाख कलेक्शन किया था। अगर worldwide collection की बात करें तो इस फिल्म ने 46 करोड़ 73 लाख का worldwide collection किया था और फिल्म हिट साबित हुई थी। अगर बात करें इस फिल्म की imdb rating की तो इस फिल्म को 7.5 रेटिंग मिले और ये फिल्म सन 2006 की 11वीं हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म रही थी। नंबर दो, omkara, इस फिल्म का बजट 26 करोड़ था। इस फिल्म ने इंडिया में 23 करोड़ 22 लाख का कलेक्शन किया था। अगर worldwide collection की बात करें तो इस फिल्म ने 42 करोड़ 42 लाख का कलेक्शन किया था और फिल्म फ्लॉप साबित हुई थी। अगर बात करें इस फिल्म की imdb rating की तो इस फिल्म को 8.1 रेटिंग मिले और ये फिल्म सन 2006 की फोर्टीन हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म रही थी। तो दोस्तों इसी के साथ अजय देवगन की दो मूवीज का टोटल इंडियन कलेक्शन बावन करोड़ पचपन लाख होता है, तो टोटल worldwide collection 90 करोड़ होता है। अगर अजय देवगन की दो मूवीज का एवरेज इंडियन कलेक्शन देखा जाए तो 26 करोड़ 27 लाख होता है। तो दोस्तों सन 2006 में अजय देवगन की फिल्मों ने इंडियन बॉक्स ऑफिस में कुल बावन करोड़ पचपन लाख कमाए थे, तो संजय दत्त की फिल्मों ने कुल तिरानवे करोड़ छियासी लाख कमाए थे। तो दोस्तों इन दोनों एक्टर्स में से संजय दत्त ने बाजी मारी थी। दोस्तों संजय दत्त की एक फिल्म lage raho munna bhai ही अजय देवगन की दो फिल्मों से आगे थी। हालांकि ये फिल्म राजकुमार हिरानी के कारण चली थी, वरना उनकी बाकी फिल्में बॉक्स ऑफिस में बुरी तरह से फ्लॉप हुई थी। अगर दोनों एक्टर्स का पर मूवी एवरेज इंडियन कलेक्शन देखा जाए तो संजय दत्त की पांच मूवीज का एवरेज इंडियन कलेक्शन 18 करोड़ 77 लाख होता है, तो अजय देवगन की दो मूवीज का एवरेज कलेक्शन 26 करोड़ 27 लाख होता है। तो दोस्तों एवरेज कलेक्शन के हिसाब से अजय देवगन ने बाजी मारी थी, यानी अजय देवगन की भी पांच फिल्में रिलीज होती तो अजय देवगन जीत जाते। तो दोस्तों आपको इन दोनों में से फेवरेट एक्टर कौन सा है हमें comment करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, comment करें, शेयर करें और ऐसी ही वीडियो पाना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।